लोरेंस गंग से जुड़ी हुई बड़ी ख़बर सामने आ रहे हैं दिल्ली के कारोबारी को लोरेंस गंग ने धमकी दी है रोहिद गोदारा ने कारोबारी को से रंदारी मांगी है आदियो मेसच के जरिये 10 करोड रुपे की मांग की है extortion का ये पूरा मामला है और धमकी यहाँ पर दी गई है audio clip फिलाल लगातार वाइरल हो रहा है audio में रोहित गोदारा की अवाज की पुष्टी भी पुलिस के द्वारा की गई है ये भी कहा जा रहा हाला की times now अभारत इस audio clip की पुष्टी नहीं करता है लेकिन कारोबारी ने मामले को लेकर पुलिस में शिकायद दी जिसके मुताबिक पुलिस ने फिलाल मामला दर्च कर लिया है ये भी कहा जा रहा है कि ये नंबर विदेशी है विदेशी नंबर से कॉल आया फोन पर दूसरी तरफ से लॉरेंस गैंग और रोहिद गोदारा के नाम से गाली गौलाच की बात कही जा रही है अब फोन कट करने के बाद में वाटसेप पर एक audio message भेजा गी है जिसमें 10 करोड रुपे की मांग की गई है एक्स्ट्रॉक्शन ना देने पर परिवार समेत कारोवारी को मारने की धमकी यहाँ पर फोन पर दी गई है पुलिस ने मामले में F.I.R. दर्ज की है साथी साथ में ओडियो में रोहिद गोदारा की आवास की पुष्टी भी की जा रही है लेकिन ये फिलाल मामला बेहत गंबीर क्योंकि दो दिन पहले ही जिम के ओनर को नादर शा को मौत के घाट उतारा गया कई राउंड फारिंग की गई जिसके जिम्मेदारे भी रोहिद गोदारा के गैंक के द्वारा ली गई लॉरेस बिश्णोई के साथ में इस पूरे गैंक का संबंध है और आप एक और मामला सामने आया है जिसमें कारोबारी को धमकी यहाँ पर दी गई है और देखिए इस बीच आपको बता दे कि रोहिद गोदारा के नाम से कारोबारी को धमकाने का और आडियो लगातार वारल हो रहा है और आडियो भी सामने आया है दोनों की बीच में क्या कुछ बातचीत हुई और इस आडियो मेसेज में क्या कुछ कहा गया है आपको सुनवाते हैं अब आपको अब आपको यह बताएंगे अमकून आपको नीए अमवाज आजेगी तरी अजया जाल जाला तेरे रोई तो गदरा बोल रहा हुँ एक तो मेरा भाई शुन तो जो दिमाग लगा रहा है न तो अवाज ओ तेरे पास सारी आ रही है तो मरने गलखन मत करें अब आपको यह बताएंगे अमकून आपको नीए अमवाज आजेगी तरी तो देखिए यह औडियो क्लिप लकातार वाइरल हो रहा और इसी औडियो क्लिप के आधार पर पुलिस ने भी मामला दर्च किया है अगर रंगदारी नहीं दी पैसा नहीं दी